को सीधे सीधे बेटा आर ओ एक कोड बता दे रहा हूँ, है ना, H2O2 के लिए। इससे आपके क्वेश्चन चुटकियों में यूं सॉल्व होंगे। आर ओ सर क्या है, दो रिएक्शन दी गई हैं जेईई मेंस 2021, देखिए 23 में, 22 में, 21 में हर बार क्वेश्चन आ रहा है, तो 25 में भी आएगा, हो सकता है 24 में भी आया हो, यहाँ लिया ना गया हो अभी, बट ये एक रामबाण है बेटा, 2025 में भी गारंटेड आपको इसके ऊपर क्वेश्चन मिलेगा। इसी तरीके से सॉल्व करिएगा, आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल, I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आपकी पढ़ाई झमाझम झमाझम चल रही होगी। बेटा आपकी Chemistry की राहों को थोड़ा सा और आसान बनाने के लिए, ठीक है, हम वो छोटी-छोटी चीज़ें आपको बताने आएंगे जिनसे, जिनसे हमारा काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। और आज की सीरीज़ में, आज की इस कड़ी में, है ना, मैं आपकी क्या मदद करना है बेटा, अगर मैं आपसे बात करूँ बेटा H2O2, हम सभी को पता है hydrogen peroxide का डिसप्रोपोर्शनेशन वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है जी, तो डिसप्रोपोर्शनेशन तो ये शो करता ही है बेटा, two H two O plus O two, है ना। डिसप्रोपोर्शनेशन का मतलब क्या होता है, एक ही कंपाउंड होगा बेटा, जो सब्सटेंस होगा वो साइमल्टेनियसली ऑक्सीडाइज भी होगा और रिड्यूस भी होगा, वो साइमल्टेनियसली ऑक्सीडाइज रिड्यूस दोनों होगा बच्चों। ठीक है जी, तो यहाँ पर H2O2 बच्चों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है प्लस ReducingAgent भी है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है बेटा डिसप्रोपोर्शनेशन की, कि एक ही एलिमेंट अपनी तीन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, क्योंकि वो साइमल्टेनियसली ऑक्सीडाइज भी हो रहा है एज वेल एज वो साइमल्टेनियसली रिड्यूस भी हो रहा है। ठीक है जी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बेटा परऑक्साइड में ऑक्सीजन की जो ऑक्सीडेशन नंबर होती है बेटा माइनस वन होती है। ठीक है, यहाँ पर बेटा H2O में ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू है और O2 में इसकी ऑक्सीडेशन नंबर कितनी होती है बेटा, जीरो होती है। ठीक है, तो you can see कि ऑक्सीजन अपनी तीन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है बेटा। लेफ्ट साइड से माइनस वन से वो माइनस टू मतलब डिक्रीज भी कर रहा है और माइनस वन से जीरो इंक्रीज भी कर रहा है। ऐसी रिएक्शन को ही डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन बोला जाता है। इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका मतलब हुआ कि H2O2 sir oxidizing agent भी है, ReducingAgent भी है बेटा। जरूरत पड़ने पर, जरूरत पड़ने पर है ना, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ReducingAgent दोनों की तरह काम कर सकता है ना। अब अगर ये कभी भी किसी ऐसे कंपाउंड के साथ रिएक्ट करेगा जिसमें कोई एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में होगा, है ना, लाइक सर क्या कहना चाह रहे हो आप, लाइक के एम एन ओ फोर है बेटा, मैंगनीज प्लस सेवन में जो उसकी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर है, K two C R two O seven, इसमें क्रोमियम अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में प्लस सिक्स। मान लीजिए बेटा जेई के क्वेश्चन में के आई ओ फोर आया था, इसमें है ना, ऐसे खूब सारे एग्जाम्पल है, है ना। इसमें क्या है, है ना, आयोडीन प्लस सेवन में जो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है ना, उन्होंने एक बार बहाने से F E C N six minus three दे दिया था। तो डराने की कोशिश कर रहा है, अगर हम उस डर को ही निकाल दें, है ना, हमारा तो एक ही नारा होता है बेटा, जो बच्चे काफ़ी पसंद भी करते हैं JH SIR का नारा कि कंफ्यूजन को मारो गोली और कॉन्सेप्ट्स की मनाओ होली। तो कंफ्यूजन ही अगर हम दूर कर देते हैं बेटा इन सभी चीज़ों में, है ना। अब मैंने F E C N six minus three लिखा है जिसमें एफ ई प्लस थ्री में इन जनरल वो सिंपल एफ ई प्लस थ्री लिख के दे दे, F E C L three लिख के दे दे, है ना, आई ओ फोर माइनस लिख के दे दे। तो अगर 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 वो किसी ऐसे कंपाउंड के साथ रिएक्ट कर रहा है बच्चों जिसमें कोई एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर में है, तो ऑब्वियसली वो किसकी तरह काम करेगा, इन सभी रिएक्शन में H2O2 किसकी तरह काम करेगा बेटा, ReducingAgent, ReducingAgent, क्योंकि वही इनको रिड्यूस करेगा। और अगर वो कभी खुदा ना खास्ता बेटा कुछ ऐसे कंपाउंड के साथ रिएक्ट करे जिनमें कोई एलिमेंट अपनी मिनिमम ऑक्सीडेशन नंबर में हो, लाइक सर क्या कहना चाह रहे हो बेटा, अमोनिया हो माइनस थ्री है, एन एच टू ओ एच, अब इसमें भी बच्चों को डर लगता है, ये बेसिकली अमोनिया ही है बेटा, N H two O H is nothing but ammonia, minus three में ही है आपका, है ना, हाँ या ना, ना माइनस वन बोल देते हैं, प्लस टू है ना, तो प्लस का थ्री और माइनस माइनस टू और प्लस थ्री है ना, तो एन एच टू ओ एच में नाइट्रोजन के ऑक्सीडेशन नंबर नेगेटिव में ही है, अभी अपन माइनस थ्री ना लिख के इसे नेगेटिव बोल देते हैं, या आई माइनस आ जाए कहीं, एच टू एस आ जाए, और एग्जाम्पल्स तो हम डाल ही सकते हैं, आई माइनस हुआ बेटा, एच टू एस हुआ, एटसेट्रा एटसेट्रा। तब उस केस में क्या करेगा, तब उस केस में बेटा H2O2 को, तब उस केस में H2O2 को अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करना पड़ेगा, है ना, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, ठीक है। एक तो ये जनरल खूब बढ़िया काम की बात है जिसे हम जरा हटके कॉन्सेप्ट बुलाते हैं, है ना। आप सभी मेरे नाम से तो अवगत होंगे बेटा, जितेन हिरवानी, बट बच्चे प्यार से ना जो नए नए कॉन्सेप्ट मैं उन्हें बताता हूँ वो उन्हें जरा हटके कॉन्सेप्ट जेएससी नाम देते हैं, ठीक है जी। तो ये जरा हटके आपका कॉन्सेप्ट है। अब इससे भी बढ़िया मैं कॉन्सेप्ट आपको और बताना जा रहा हूँ। तो देखिए आज के छोटे से सेशन में हमने डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन को क्लियर कर लिया, H2O2 का बिहेवियर अलग अलग कंपाउंड के साथ क्या होगा इसको समझने की कोशिश करी। अब इसमें भी और भैया और भी रामबाण है क्या सर? हाँ जी, है ना, आपको सीधे सीधे बेटा आरओ एक कोड बता दे रहा हूँ, है ना, H2O2 के लिए। इससे आपके क्वेश्चन चुटकियों में यूं सॉल्व होंगे। आरओ सर क्या है, ठीक है ना सर, ये क्या रिवर्स ऑस्मोसिस है जो घर में हम आरओ प्लांट लगाते हैं, ये क्या ये वो नहीं बेटा, ये H2O2 के लिए एक छोटी सी ट्रिक है आपकी, ये H2O2 के लिए एक छोटी सी ट्रिक है। R for reducing agent, R for reducing agent, जो बड़ी आसानी से आपको याद भी हो जाएगी बेटा, कोई तकलीफ ही नहीं है। और ओ फॉर किसके लिए, ऑक्सीजन। ओ फॉर किसके लिए, ऑक्सीजन। ऐसे नहीं कि आप ReducingAgent OxidizingAgent एक साथ जोड़ लें, मतलब जब भी H2O2 ReducingAgent की तरह काम करेगा, ReducingAgent का क्या मतलब होता है, दूसरों को रिड्यूस करना बेटा, खुद ऑक्सीडाइज होना। और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर। तो जब ये माइनस वन से जीरो में जा रहा है बेटा, तभी ये ReducingAgent की तरह काम करेगा।
जब ये माइनस वन से जीरो में जा रहा होगा तब भी वो काम करेगा किसकी तरह मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ReducingAgent की तरह। बस इतना सा अगर मुझे लॉजिक पता है बेटा, तो अब H2O2 के बिहेवियर के ऊपर जब भी क्वेश्चन आए जिनमें भी, जिनमें भी प्रोडक्ट साइड आपको ऑक्सीजन दिख रहा है, मतलब H2O2 ReducingAgent की तरह काम कर रहा है, और जिनमें भी आपको प्रोडक्ट साइड ऑक्सीजन नहीं दिख रहा है बेटा, मतलब वो वहाँ पर OxidizingAgent की तरह काम कर रहा है। मैं अपने सपोर्ट में बेटा पिछले सालों के जितने भी क्वेश्चन अभी तक आए हुए हैं, अप्रॉक्सीमेटली 9-10 क्वेश्चन आ चुके हैं बेटा, 9 से 10 क्वेश्चन जेईई मेंस में, जिन्हें बच्चा चेक करने में थोड़ी बहुत गड़बड़ घोटाला करता है, वो अपने प्रूफ में मैं लेकर आया हूँ कि अब आप चुटकियों में करोगे ना। In which of the following reaction hydrogen peroxide act as a reducing agent. अब ReducingAgent बोला है भैया ऑक्सीजन दिखना चाहिए, क्या पहली में है? नहीं है। दूसरी में है? नहीं है। तीसरी में है? है सर। यही आपका आंसर, कहानी खत्म। ऐसे होंगे बेटा चुटकियों में क्वेश्चन, ठीक है ना। H2O2 act as a reducing agent, again JEE main 2023, देखिए पिछला क्वेश्चन भी 2023 का, क्या O2 है? नहीं है सर। क्या O2 है सर? नहीं है। क्या O2 है सर? नहीं है। O2 हाँ सर है, तो आंसर हो गया डी वाला। हम क्यों टाइम खोटी करें बेटा, अगर हमारा काम इतनी आसानी से हो सक रहा है तो हम क्यों टाइम खोटी करें। आइए अगला, JEE main 2022, Which of the following reaction indicates the reducing ability of hydrogen peroxide in basic medium? Again reducing ability मतलब भैया O2 देखना है, ये लीजिए O2, आंसर है A। अब आप बाकी रिएक्शंस को देखना चाहते हैं बेटा घर में और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, वो आप देख सकते हो ना, बट इसमें तो आपका three M N O four minus plus three H two O two, यहाँ पर भी उन्होंने ओ टू दे दिया है, ठीक है ना। बट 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 क्वेश्चन अच्छा ये भी है, है ना, क्वेश्चन ये भी है कि ए आंसर नहीं होगा क्योंकि कंडीशन हमने नहीं पढ़ी कि बेसिक मीडियम, और बेसिक मीडियम है that mean option should be क्या आपका बेटा सी होना चाहिए ना, बेसिक मीडियम में बोला गया है तो ऑप्शन सी होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ऊपर तो हो चुका है एसिडिक मीडियम है ना, it should be H three O plus. चलिए आगे बढ़े, दो रिएक्शन दी गई हैं जेईई मेंस 2021, देखिए 23 में, 22 में, 21 में हर बार क्वेश्चन आ रहा है, तो 25 में भी आएगा, हो सकता है 24 में भी आया हो, यहाँ लिया ना गया हो अभी, ठीक है। तो दो रिएक्शन है, चूज द करेक्ट ऑप्शन। पहले में O2 हाँ सर दिख रही है, दूसरे में O2 हाँ सर दिख रही है, मतलब दोनों में ही ReducingAgent है। H2O2 act as reducing agent and oxidizing agent respectively in 1 2 गलत। H2O2 act as reducing agent respectively in equation A and B दोनों में, तो यही हमारा क्या हो गया बेटा ऑप्शन सही हो गया बॉम्बे वाला, ठीक है जी, ठीक। चलिए, और which one of the following equation depicts the oxidizing nature of H2O2 2021 का। अब ऑक्सीडाइजिंग नेचर है बच्चा, तो अब O2, O2 नहीं दिखनी चाहिए मुझे, पहले में तो O2 दिख रही है सर, दूसरे में O2 दिख रही है, तीसरे में O2 दिख रही है, तो लास्ट में ये अब आपको अगर अपने कॉन्सेप्ट लगाना हो तो खुद आप वो भी लगा सकते हो बेटा, मेरी तरफ से मना नहीं है कि सर हम तो क्रॉस चेक करना चाहते हैं सर, और सेफ साइड में रहने के लिए कर लो चेक बेटा। आई माइनस आई टू में जा रहा है मतलब आयोडाइड का ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब H two O two का रिडक्शन हो रहा है, मतलब H two O two यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। ऐसे हम बाकियों को भी चेक कर सकते हैं, बट ये एक रामबाण है बेटा, 2025 में भी गारंटेड आपको इसके ऊपर क्वेश्चन मिलेगा। इसी तरीके से सॉल्व करिएगा, आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, वापस देखिए hydrogen peroxide oxidizes F E C N six minus four, अभी मैंने बोला ही था, तो यहाँ पर एफ ई किस ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों प्लस टू है ना, जेईई मेन 2018, और यहाँ पर ये प्लस थ्री में है। ठीक है जी, इन एसिडिक मीडियम मतलब ऑक्सीडाइज कर रहा है, but reduces F E C N six minus three to F E C N six minus four. अब यहाँ पर रिडक्शन कर रहा है बेटा प्लस थ्री से plus two in alkaline medium the other product produce. ऊपर वाली में वो किसकी तरह काम कर रहा है sir, oxidizing agent. Oxidizing agent है मतलब वो खुद H two O में बदलेगा, अच्छी बात है। नीचे वाली में किसकी तरह काम कर रहा है सर, ReducingAgent मतलब O two. तो पहला वाला H two O होना चाहिए, गलत, H two O two नहीं हो सकता बेटा, पहला वाला H two O होना चाहिए सर, है ठीक है। दूसरा वाला सर O two होना चाहिए, ऑप्शन सी। सर H two O क्यों है बेटा? बेटा पानी तो हर समय रहता ही है, एक्वस मीडियम में पानी तो है ही, ये H two O वाला पानी नहीं है बेटा, मीडियम वाला वाटर भी हो सकता है, तो इससे कंफ्यूज मत होइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, in which of the following reaction hydrogen peroxide acts as an oxidizing agent. Again oxidizing agent मतलब O two नहीं दिखना चाहिए बेटा, O two दिख गया, O two दिख गया, O two दिख गया, तो ये रहा बी आंसर है, इसमें ये काम कर रहा है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। देखिए कितना आसान हो रहा काम बेटा, और दिल से बताइएगा अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट जरूर पढ़ूँगा बेटा, कि ऐसी चीज़ें आपको है ना अगर पसंद आ रही हैं तो छोटी-छोटी सीरीज हम छोटी-छोटी चीज़ें मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा बीच-बीच में, जो आपकी राहों को खूब ज़्यादा आसान करेगी। ठीक है, अब देखिए वापस H2O2 act as reducing agent JEE mains 2014। डराने के लिए बेटा कभी दो इलेक्ट्रॉन लेफ्ट में है ना, माइनस दो इलेक्ट्रॉन बच्चा देख देख के डर गया था, भैया ये माइनस दो इलेक्ट्रॉन को कोई मीनिंग नहीं है, दो इलेक्ट्रॉन इधर ही जाएँगे क्योंकि हम कभी नेगेटिव नहीं लिखते बेटा इक्वेशन में। फिर दो इलेक्ट्रॉन इधर, फिर माइनस दो इलेक्ट्रॉन इधर, क्यों करना यार? उसने ReducingAgent पूछा है, ReducingAgent का मतलब O2 दिखना चाहिए। क्या पहले में O2 है? नहीं है सर। दूसरे में है सर O2, ये रही। तीसरे में सर नहीं है, चौथे में वापस है सर, ये रही, मतलब 2 एंड 4 ऑप्शन हो गया ये वाला। कोई कंफ्यूजन नहीं बेटा, अपना एक ही नारा है, कंफ्यूजन को मारो गोली, कॉन्सेप्ट की बनाओ होली। जेई एडवांस 2014 और लो भैया, एडवांस में भी पूछ लिया गया है, hydrogen peroxide in its reaction with KiO4 and NH2OH respectively act as. भैया KiO4 में ये प्लस सेवन में बेटा, तो प्लस सेवन है तो इसे केवल रिड्यूस ही करेगा, मतलब ReducingAgent, और NH2OH में तो अमोनिया नेगेटिव में बेटा, इसे तो वो ऑक्सीडाइज ही करेगा, तो reducing agent and oxidizing agent हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए वाला। ठीक है जी, तो जितने भी क्वेश्चन बेटा मुझे मेरे सपोर्ट में मिले थे इस छोटे से कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए मैंने आपको बताए हैं। अब अगर आपको ये चीज़ें पसंद आई हों तो कमेंट जरूर करिएगा। छोटी-छोटी प्यारी प्यारी चीज़ें, कन्फ्यूज़न को मारो गोली और कॉन्सेप्ट्स की मनाओ होली, मैं ज़रूर आपके लिए लेकर आता रहूँगा। ये वादा रहा आपसे मेरा।
मोशन है तो भरोसा है।